आज हम टी एस इलियट के दुवाला लिखी गई एक पोएम मैकवीटी दा मिस्टरी कैट पढ़ेंगे मैकवीटी इसमें एक कैट है जो काफी कनिंग है काफी धूर्थ है और वह एक अपराधी है और ऐसे अपराध करता है कि कोई सुराज भी ने चोड़ता और वैसे इस लेबल पर इसके सूर्स को जानना या इसके बहुत से डिटेल्स को जानना जरूरी नहीं है लेकिन फिर भी मैं इसका थोड़ा सा सूर्स बताता हूं माना जाता है कि टीए सेलियट जो है शिरलोक होम के काफी शौकीन थे फैन थे और शिरलोक होम जो है वह कोनन डोल के द्वारा लिखी गई है और यह जो है एक मिस्टरी फिक्शन है एक उपनियास आप कह सकते हैं रहस में उपनियास उसमें एक कैरेक्टर है प्रोफेसर मुराइटी और यह character जो है यह मैकवीटी से काफी यह नाम मिलता है इस character का और यह character भी जो है जो Scotland Yard की जो पुलिस है उसको भी काफी परशान करती है बहुत चकमा देती है और यह पुलिस के पकड़ में नहीं आता है ओके पुलिस इसके पीछे लगी रहती है लेकिन वह तरह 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 तरीके अपना कर जो है वह कराइम करता है और पुलिस के हाथों से जो है वह निकल जाता है तो यह जो है एक illusion उसी से लेकर लिखी गई जो है यह एक poem है ओके और इस poem में जो है शिरलोक हॉम्स जो है यह कहता है कि यह Napoleon of Crime यानि पूरे जितने भी criminal है उसका जो है यह सरगना यह head है mastermind है उसी तरह इस बिल्ली के बारे में भी कहा गया है तो चलिए सबसे पहले जो है हम writer के बारे में जान लेते हैं T.S. Elliot के बारे में जान लेते हैं पूरा नाम जो है वह है Thomas Stearns Elliot इनका जन 1888 में और इनकी दित 1965 में होती है इनका जन में जो है St. Louis, Missouri United State of America में हुई लेकिन यह बाद में इंग्लैंड में पूरी तरह से यह सेटल हो गया और यह literature में इन्होंने खुद कहा कि a classist in literature यानि literature में classist उसे कहते हैं जो rule, regulation, form को ज़्यादा मानता हो और जो Greek की जो writing है या जो writing जिसमें जो है एक standard है उसको वो follow करता हो तो यह अपने आपको classist कहते हैं literature में Anglo-Catholic in religion धर्म में यह Christian थे तो Anglo-Catholic अपने आपको कहते हैं and royalist in politics, royalist का आर्थ होता है जो monarchy को support करें monarchy का आर्थ है यानि जो kingdom यानि king जो है वो शासन करें ऐसे जिसकी सूच हो उसे royalist कहते हैं और यह 20th century के बहुत ही best जो है poet बनके उभरे और यह एक critic critic जो आलोचक है और dramatist जिसने drama लिखी है वैसे इन्होंने जो है 5 drama लिखी है और drama जो है वो वर्स में लिखी हुई है और इन्हें nobel pride जो है 1948 में literature में इन्हें मिला the wasteland the wasteland के बहुत ही famous जो है वह poem है बहुत ही famous wasteland ash wednesday and four quartet यह इनके poem के सारे poems है और यह जो है यह अपने poem में जो है यह represent करते है intellectuality को कि intellectual जो power होता है social power philosophical mood of 20th century 20th century की जो सारी चीज़ है उसको यह अपने poem में जो है उजागर करते हैं औके और यह जो poem है macabrety the mystery cat यह इनके एक poem का collection है old possum's book of practical cats वहीं से ली गई है और इसके जो है music stage पर दिया गया था और वह great composer बहुत बड़े संगितकार के द्वारा दिया गया था जिसका नाम है sir Andrew Lloyd Webber यह एक हलकी poem है और यह mock heroic style में poem है इसलिए इस poem की जो है बहुत जादा details की भी जरूरत नहीं है okay इसकी जो खुबसूरती जो है इसकी rhyming से neat rhyme है neat rhyme यानि जो है rhyme बिल्कुल मिल जाना उसे neat rhyming कहते हैं जैसे power को law से मिल जाना despair को देर से मिल जाना तो यह जो है इसी को नीट रायमी कहते हैं और गैलोपिंग रिद्म जो रिद्म है वो एबनॉर्मल रिद्म है जो ले है और इसमें कॉमिक इफ़ेक्ट भी है हसी मजाग का भी इफ़ेक्ट है और इसमें जो क्रिमनल है वो बिल्कुल मौन्स्टर की तरह है जो एक्चुले में एक कैट एक बिल्ली है वैसे बिलार है वो क्योंकि इन्होंने इस्तामाल किया है लेकिन बिल्ली भी अगर बोला जाए तो बिलार ही आप समझें तो चलिए अब टेक्स्ट शुरू करते है मैकवीटी दा मिस्टरी कैट इसमें राइमिंग देखिएगा कितनी अच्छा राइमिंग है मैकवीटी जो है एक रहस्मई बिलार है रहस्मई बिलार और इसे जो है एक गुप्त जन्तु भी कहा जाता है क्यों कि यह जो है मास्टर माइंड क्रिमनल है और यह लोग जो है लोग को भी तोड़ देता है लोग की अवग्या करता है यह जो बिलार है और और यह जो है बेफलमेंट आफ स्कॉटलेंड यार्ड दा फ्लाइंग स्कुएट्स डिस्पेयर वह जो है स्कॉटलेंड यार्ड के परशानी का सबब बन जाता है स्कॉटलेंड यार्ड और आगे फलाइंग स्कुएट्स जो है यह इंग्लैंड की दो बड़ी एजेंसी है संस्था है ओके जो किसी भी गुत्थी को सुल्जाती है लेकिन यह भी पुलिस जो है यह का बुरी तरह से परिशान है और उनके परशानी का उनके निराशा का जो सबब है यह मैकवीटी है और मैकवीटी जो है कहीं भी कराइम करता है लेकिन जब यह पहुँचते हैं तो मैकवीटी जो है वहाँ पे नहीं रहता है तो यह स्कॉटलेंड यार्ड और फ्लाइंग स्कुएड के लिए परशानी का सबब है और जब क्राइम के सीन पे पहुंचते हैं तो मैक वीटी जो है वहाँ नहीं रहता है मैकवीटी, मैकवीटी, there is no one like मैकवीटी मैकवीटी, मैकवीटी, मैकवीटी के तरह कोई नहीं है उसकी तरह दूसरा कोई नहीं है, यहाँ पर मैकवीटी, मैकवीटी काफी बार इस्तामाल हो रहा है अब चाहें तो summary में भी इसका इस्तामाल कर सकते हैं समरी लिखने के वक्त कि T.S. Eliot has used Macavity, Macavity और फिर Macavity is not there ये भी जो लाइन है काफी इस्तामाल हो रहे हैं और ये emphasize करने के लिए जूर देने के लिए बार-बार इस्तामाल किया रहा है के लिए He is broke every human law He breaks the law of gravity वह जो है मनुष्च के बना हुए सारे कानून को तोड़ देता है, वह कानून को नहीं मानता है यह जो बिलार है, यह किसी कानून को नहीं मानता है, हर कानून को तोड़ता है, even law of gravity को भी तोड़ देता है, law of gravity का रथ किसी चीज़ को जो है, वह एक जिगा fix करके रखना है नीचे खीच कर रखना लेकिन इस बिलार के अंदर जो है law of gravity भी तोड़ने की सलाहियत है वो आगे वाली लाइन में clear होगी कैसे तोड़ रही है कैसे तोड़ रहा है ओके His powers of liby would make a fakir stare His power of libyation would make a fakir stare and when you reach the scene of crime, Macavity is not there उसके जो उचलने की जो power है शक्ती है यानी जमीन से जो उचलती है billy तो जमीन को छोड़ देती है यान्य ग्रेविटेशनल force जो है वहां कम हो जाता है तो इसलिए यहाम पे यह putgia यह कहता है कि वो law of gravity को भी तोड देता है वो जो बिलार है वो law of gravity को भी तोड़ देता है क्योंकि इसके पास जो है उच्छलने की कला है और इस कला को देखकर जो फकीर है फकीर कहते हैं सन्यासी को इनके पास भी कुछ जादू होते हैं तो ये भी आशर्ज हो जाते हैं कि ऐसे कैसे हो सकता और वे बिल्कुल टक-टकी लगा कर देखते हैं क्योंकि मैकविटी जो बिलार है उसके अंदर या कला है और जब जब crimes इन पे आप पहुँचोगे तो मैकविटी जो है वहाँ पे नहीं मिलेगे मैकविटी is not there आप उसे बेस्मेंट में खोजो आप उसे हवा में खोजो उपर खोजो लेकिन मैं यह एक बर बता देना चाहता हूं और फिर एक बर बता देना चाहता हूं कि मैकविटी जो है वहाँ पे नहीं है मैकविटी is a ginger cat he is very tall and thin you would know him if you saw him for his eyes are sunken in मैकविटी जो है एक दुबली पतली बिली है जिंजर कैट है और वह बहुत लंबी और पतली भी है आप उसे एक बार देख लेंगे तो आप उसे असानी से पहचान लेंगे क्योंकि उसकी आँखे जो हैं वह धसी हुई है उसके जो भाव है वह भाव पे जो लाइन है वह काफी डीप लाइन है उससे ऐसा लगता है कि वह सूचता रहता है वह अपने विचार में खोया रहता है बहुत सूचता है ठोट को बताता है उसके और उसके सिर जो है वह उचा गुमबद की तरह है बिलकुल और उसका जो कोट है वो डस्टी है कोट यानि उसके उपर का जो परत है उसके जो बाल जो है वह पूरी तरह से डस्टी है गंदे है और गंदे इसलिए है कि बिल्ली की आदत होती है कि व उसके जो मूच हैं विसकर्स हैं वो भी कॉमड नहीं हैं कंगी नहीं किये हुए हैं उसके अंदर वह अपने जो सीर को है side to side घुमाती रहती है बिल्कुल चौकनना वो रहता है वो बिलार जो है चौकनना रहता है और उसका मुवमेंट जो है बिल्कुल साब की तरह है और जब आप यह सोचते हैं कि वह पूरी तरह से सोया हुआ है अच्चोली वो सोया हुआ नहीं रहता उस वक्त वो जागा हुआ है वो चौकनना है नीद में भी चौकनना है तो यहां पर जो है जिंजर कैट के बारे में यहां पर बताया जा रहा है उसका description बताया जा रहा है मैकवीटी जो है जिंजर कैट है एक पतला दूबला जो है बिलार है वह लंबा है ओके और आप उसे एक बार देख लेंगे तो आप आसानी से पहचानी है कि उसी आखे दसी हुई है और यहां पे भी लाइनिंग है उसके जो डीप थौट को दर्शाता है और उसके जो शरीर है वो गंदे है उसके विसकर भी स चौकनना वो बिलार जो है रहता है और उसका मोमेंट साथ की तरह है ओके और आप सुचोगे कि वहां सुया हुआ है लेकिन वह नीद में भी जागा हुआ है कि लिए मैकविटी की तरह कोई नहीं है मैकविटी की तरह दूसरा मैच नहीं है फिर यह जो है लाइन यहां पे भी रीपीट हो रही है clear? 4. He is find in filine shape a monster of depravity वह जो है बिली के रूप में बिली के आकार में एक शैतान एक फायंड के एक देद्ट है ओके फिलाइन बिली पर जाती को कहते हैं बिल्ली पर जाती में वो एक शैतान है बिलकुल भरस्टा चार्ज का जो है वोड़ा देप्त है आप उसे जो है बाई स्ट्रीट आप उसे चोराहे पे देख सकते हैं लेकिन जब क्राइम का पता लगता है तो माकवेटी जो है वहाँ पे नहीं है वह जो है बाहर से सम्मानिय होने का धोंग रचता है अपने आपको सम्मान पाने का धोंग रचता है यह वो कहते हैं दे से वे कहते हैं यहाँ पे चीट्स एट कार्ड का मतलब गुपत रुप से वह दोखा दे देता है और उसके जो पैरों के निशान हैं वो किसी भी स्कॉट्लेंड यार्ट के फाइल में नहीं मिलते हैं और यहाँ पे जब भोजन के अलमारी को लूट लिया जाता है लाडर मिल्ष भोजन के अलमारी जिसमें भोजन रखते हैं और जो जोलरी रखने का जगय है केस है जिसमें जोलरी रखी जाती है वो पूरी तरह से अस्त बेस्त हुई रहती है क्योंकि उसे जो है सर्च थोरोली उसमें सर्च किया जाता है खोजा जाता है बहुत ही अस्त व्यस्त करके उसे खोजा जाता है और जब दूद मिस कर जाए दूद नहीं मिले missing हो दूद गैव हो जाए और किसी मुर्गा या मुर्गी का गला घोट दिया गया हो और the green house glass is broken और जब green house का glass जो है वह कूटा हुआ हो ग्रीन हाउस जो है यहाँ पेड़ पौधा कहीं लगाते हैं तो रोशनी के लिए green green house जो है वह बनाते हैं उस पे glass लगा हुआ होता है जिसे पेड़ पौधा को जो है रोशनी मिलती रहती है और उनको प्रयाप्त रोशनी मिलती है तो जब उसका सिशा तूटा हुआ हो तो आप समझे and the trellis past repair और trellis का अथ है creeper के लिए जाली बनायाती है और वह जाली भी अगर टूटी हुई हो there is the wonder of the thing macvity is not there और यह सोचने है यह आस्चरज वाली बात है कि macvity नहीं है यहां बताया जारा है कि यह सारे काम जो है macvity करती है और macvity जो है macvity करता है और macvity जो है इतना शातिर है कि वह जो है कोई भी सुराग नहीं छोड़ता है जब उसे ढूंडा जाता है तो वह वहां पर नहीं होता है ओके clear and when the foreign office find a treatise gone astray or the admiral tree lost some plants and drawing by the way there may be a scrap of paper in the hall or on the stair but it is useless to investigate macvity is not there जब जो है विदेशी कारियाल है यानि foreign office का कोई भी संधीक अगर उलंगन हो जाए और उच अधिकारी का कोई भी कागज गायव हो जाए दस्तावेज जो है वो गायव हो जाए या कोई भी drawing जिस पर कोई खाका बना हो कोई design बना हो और वह जो है scrap के रूप में scrap के रूप में scrap बोलते हैं जैसे उस कागज को मोड कर फिक देना scrap की तरह scrap की तरह मिलता है hall के floor पे या steer पे या सिर्धी पे लेकिन यह जो है investigate करना ये जो है बिल्कुल useless है बेकार है क्योंकि macuity जो है वहाँ पे नहीं है यहाँ पे भी macuity का बताया जा रहा है कि वह कितना शातिर है वह बहुत ही शातिर बिल्ली बिलार है okay and when the loss has been disclosed the sacred service say it must have been macuity but he is a mile away जब कोई loss हो जाए okay जब loss का पता चल जाए ज़रूर macuity ने किया होगा लेकिन macuity वहाँ ने वह बहुत दूर होता है a mile away बहुत ही दूर मिलो दूर you will be sure you will be sure to find him resting or a licking of his thumbs or engaged in doing complicated long division sums you will be sure अब बिल्कुल sure होंगे निश्चित होंगे कि macuity जो है कहीं आराम कर रहा होता है ओके और वह जो है अपने success success को evaluate करता रहता है मुल्यांकन उसका करता रहता है यहाँ पे a licking of his thumbs का मतलब हुआ मुल्यांकन करता रहता है कि उसने जो भी success उसको मिला हुआ रहता है और उसने जो भी काम किये रहते हैं उस सफलता कि मुल्यांकन में जो है वह बिल्कुल बेस्त रहता है complicated long division sums इसकारत यही हुआ मुल्यांकन में बिल्कुल वह बेस्त रहता है जितने भी उसने करित किये हुए काम किये हुए है macuity macuity there is no one like macuity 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 की तरह कोई दूसरा नहीं है there never was a cat of such deceitfulness and sorivity उसकी तरह कोई दूसरा जो है बिलार नहीं है जिसके पास यह जो है धोखा देने वाली कला पलस यह धूर्तता यहाँ पे sorivity का मतलब धूर्तता या धूर्तता होगी he always has an LEB उसके पास हमेशा बहाना एक बहाना होता है and one or two to spare एक और उससे ज़्यादा दो अपने आपको बचाने के लिए at whatever time the deed took place कोई भी घटना अगर किसी समय घटित होती है तो अपने बचाने के लिए उसके बहाना होता है और valid बहाना होता है and one say that all the cats whose wicked deeds are widely known और वे कहते हैं कि जितनी भी बिलिया है और वैसी भी बिलिया जिनके जो कार्द हैं जिनके काली करतूत जो है वो बहुत ज़्यादा है जो मास्टर बिलकुल है जो widely known जिनको हर जगा जाना जाता है उसमें कुछ नाम I might mention मनगूजरी I might mention ग्रिडल बोन ये दो जो है बिलिया की परजाती है ये दोनों काफी धूर्त कनिंग परजाती होती है ये हभी कुछ नहीं है मैकवीटी के पास क्योंकि मैकवीटी के ये बिलकुल एजेंट की तरह है मैकवीटी के एजेंट की तरह है ये जो दो widely known जो बिलिया है शातिर बिलिया है ये भी मैकवीटी के सामने कुछ नहीं है who all the time just control their operation the Napoleon of crime ये है मैकवीटी जो है ये सारे बिलारों का सरगना का सरदार है बिलकुल ये सरदार है ये सब को control करता है और नियंतरन करता है तो यह जो poem है मैं उम्मीद करता हूँ ये आपको बिलकुल समझ में आ गई हो अगर अभी भी कोई problem है तो आप जरूर कमेंट करें इसमें मैकवीटी जो है ये एक बिलार है बिलार बिल्ली उके ही उन्होंने इस्तामाल किया है बिलार कहिए बिल्ली भी अगर मैंने बोल दिया है तो you take it और ये जो बिलार है यहाँ पर टी ए सिलियेट ने कितनी बारीकी से उसके शरीर के धाचा को बताया है प्लस उसका जो एक्षन है उसकी जो एक्टिवीटी है उसको उन्होंने भी बहुत माइनूटली बहुत बारीकी से बताया है कि कैसे कराइम हो जाता है और मैकवीटी ही कराइम करता है लेकिन मैकवीटी जो है वहाँ पर नहीं होता है और ना ही कोई सुराग छोड़ता है जिसकी वज़ससे जो दो बड़े बड़े agency हैं वहरा है परशान होती है, परशानी का वो सबब बना होता है कि मैक विट्टी को आखिर कैसे पकड़ा जाए, कुए मैक विट्टी को पकड़ने का कोई इनके पास सुबूत ही नहीं होता, और मैक विटी को कहा जा रहा है कि यह सारे बिलियों की जो सरगना है, उनका सरदार है, जितने भी क्राइम्स होते हैं, क्योंकि यह मास्टर माइंड करेमनल है, ओके, तो यह विडियो काफी अच्छी लगी होगी, आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया, तो लाइक और